Hello doctors, ये मेरे यानी डॉक्टर SAMEEN MANSURI के PERSONALITY STUDY का पहला वीडियो है। इस वीडियो में मैं किसी Reel या Real Life Personality के behaviour से जुड़े Rubrics और Remedy के बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगा। इसलिए ये वीडियो सीरीज़ मेरे दूसरे वीडियोस से अलग है। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पसेस के लिए ही बनाई गई है और इसका मकसद किसी को ऑफेंड या इंसल्ट करना नहीं है। तो इस वीडियो के पर्सनालिटी का नाम है मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव। हैरान होने की ज़रूरत नहीं है, ये conman NATWARLAL का असली नाम है। इस वीडियो में मैं NATWARLAL की पूरी लाइफ हिस्ट्री नहीं, सिर्फ कुछ स्पेसिफिक इवेंट्स के बारे में बताऊंगा जिसके बेसिस पर उसके Rubrics और Remedy को समझना आसान हो जाएगा। हर इवेंट के बारे में बताने के बाद मैं उस वर्जन को एक्सप्लेन करूंगा और फिर rubric की जानकारी दूंगा। तो NATWARLAL के जुर्म की कहानी शुरू होती है बांगरा बिहार से, जहां एक दिन उसके पड़ोसी ने NATWARLAL को अपना बैंक ड्राफ्ट जमा कराने के लिए दिया। ड्राफ्ट को बैंक ले जाते समय NATWARLAL का ध्यान सिर्फ ड्राफ्ट पर मौजूद अपने पड़ोसी के दस्तखत पर था। उसने ड्राफ्ट तो बैंक में जमा करवा दिया, लेकिन कुछ समय बाद NATWARLAL ने एक नए बैंक ड्राफ्ट पर अपने पड़ोसी के सिग्नेचर की नकल उतारी। उसने अपने पड़ोसी के साइन को इतने अच्छी तरह से कॉपी किया कि देखने वाले को पता ही नहीं चले कि असली साइन कौन सा है और नकली कौन सा। इस फर्जी ड्राफ्ट के जरिए NATWARLAL ने पड़ोसी के बैंक अकाउंट से पैसे निकाले। पहली बार वो पकड़ा नहीं गया, इसलिए NATWARLAL ने ऐसे और फर्जी ड्राफ्ट्स बनवाकर कुल एक हज़ार रुपये निकाल लिए। इसी तरह जाली दस्तखत और डॉक्यूमेंट्स के जरिए NATWARLAL ने तीन बार आगरा के ताजमहल को बेचा, दो बार दिल्ली का लाल किला बेचा और एक बार राष्ट्रपति भवन बेचा। कहते हैं उसने पार्लियामेंट हाउस यानी संसद भवन को सेशन के दौरान ही किसी फॉरेनर को बेच दिया। मतलब संसद भवन के साथ उसके अंदर मौजूद मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट को भी एक साथ बेच दिया। इन सारी बिल्डिंग्स को बेचने के लिए NATWARLAL ने जाली प्रॉपर्टी पेपर्स बनवाए और उस पर सरकारी अफसरों के सिग्नेचर्स को फॉर्ज किया। उसने डॉक्यूमेंट्स को इस तरह से बनाया कि देखने वाले को कागजात जेन्युइन नजर आए और कोई भी धोखा खा जाए। इतना ही नहीं, वो हुलिया बदलने में भी माहिर था। वो कभी किसी मंत्री का सेक्रेटरी बनकर बड़ी सी गाड़ी में लोगों को ठगने पहुंच जाता, तो कभी सोशल वर्कर या बिजनेस मैनेजर बनकर लोगों को जाली चेक्स या डिमांड ड्राफ्ट्स देकर धोखा देता। मतलब ये है कि वो अपनी इन ट्रिक्स के जरिए लोगों के सामने खुद को इस तरह पेश करता था कि लोग उसके झांसे में आ जाते।
जब NATWARLAL को उसके अपराध के लिए सजा हुई, तब उसने जेल के 11 ऑफिशियल्स को 5 लाख रुपए देने का वादा किया। इसके बदले में उन लोगों ने NATWARLAL को जेलर की वर्दी लाकर दी, जिसे NATWARLAL बड़ी शान से पहनकर गेट के गार्ड से सलामी ठुकवाता हुआ जेल से बाहर निकला। और जब उन अफसरों ने NATWARLAL द्वारा दिए गए नोटों का बैग खोला तो उसमें सारे जाली नोट्स थे। कुछ लोगों का ये कहना है कि उस बैग में नोट्स की जगह न्यूज़पेपर्स थे। NATWARLAL के इस बिहेवियर के लिए rubric है DECEITFUL FRAUDULENT। DECEITFUL का मतलब है छल या कपट के जरिए धोखा देकर अपना मकसद पूरा करना। इस बिहेवियर में पेशेंट लोगों से सच्चाई और असलियत को छुपाकर किसी नकली या झूठी चीज को इस तरह प्रस्तुत करता है कि लोग उसे ही सच या असली मानने लगते हैं। फ्रॉड या फ्रॉड्यूलेंट का मतलब भी धोखा देना ही होता है, लेकिन इस क्राइम में जाली सिग्नेचर्स, प्रॉपर्टी के नकली डॉक्यूमेंट्स, फर्जी identity cards, fake job appointment letters और असली जैसी दिखने वाली नकली वेबसाइट्स बनाकर लोगों के साथ विश्वासघात किया जाता है। इसी तरह फ्रॉडस्टर्स फोन पर अमिताभ बच्चन की आवाज़ में केबीसी की लॉटरी जीतने की झूठी खबर सुनाकर या बैंक के नाम से क्रेडिट कार्ड ब्लॉक करने की झूठी वार्निंग देकर लोगों से पासवर्ड्स, ओटीपी या पिन नंबर्स जैसी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं और उनके बैंक अकाउंट से इलीगली पैसे निकाल लेते हैं। 21 दिन में पैसा डबल करने वाली क्विक रिच स्कीम्स और किसी की दौलत हासिल करने के लिए उसके खोए हुए वारिस होने का झूठा दावा करना भी इसी तरह के क्राइम में शामिल है, जहां स्कीम्स या ट्रिक्स के जरिए झूठ को सच साबित किया जाता है और लोगों को ठगा जाता है। DECEITFUL FRAUDULENT एक सब rubric है और इसलिए इसके मुकाबले में मेन rubric DECEITFUL में ज़्यादा मेडिसिन्स दी गई हैं। इसलिए जब सब rubric लेने पर कोई मेडिसिन टोटलिटी ऑफ Symptoms को कवर नहीं करती, तब मेन rubric को रेपर्टराइजेशन के लिए सिलेक्ट किया जाता है। फरार होने के बावजूद NATWARLAL एक बार फिर से पकड़ा गया। जब कानपुर की अदालत में जज ने उससे पूछा कि आखिर वो ये गुनाह क्यों करता है, इस पर हाजिर जवाब NATWARLAL बोला, जज साहब पहले आप मुझे एक रुपये दीजिए, फिर मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा। जज ने एक रुपये का नोट NATWARLAL को दिया। NATWARLAL ने वो नोट अपनी जेब में रख लिया और फिर बोला, जज साहब मैं ऐसा ही करता हूँ, मैं किसी को ज़बरदस्ती नहीं लूटता हूँ और ना ही उनसे पैसे छीनता हूँ। मैं तो बस उनसे जो मांगता हूँ वो खुद ब खुद मुझे दे देते हैं, जैसे आपने दिया। ये सुनकर जज और कोर्ट में मौजूद लोग भी हंसने लगे। NATWARLAL के ये हाजिर जवाबी अंदाज को सुनकर लोगों का मुस्कुराना और हंसना उसके प्रेजेंस ऑफ माइंड, इंटेलिजेंस और सेंस ऑफ ह्यूमर तीनों को दर्शाता है। इसलिए ये rubric है WITTY।
इसी तरह जब NATWARLAL से एक इंटरव्यू में ये पूछा गया कि वो जेल से भागने की प्लानिंग कैसे करता है, तब वो बोला, मैं जेल से कभी भागता नहीं हूँ, पुलिस वाले खुद मुझे भगाते हैं। मेरे लिए वो लोग खुद गेट खोलते हैं और बोलते हैं जाओ। ऐसा ही एक और किस्सा है। जब NATWARLAL लखनऊ जेल में अपनी सज़ा काट रहा था, तब उसकी बीवी हर हफ्ते उसे चिट्ठी लिखकर भेजती थी। अब ये रूल था कि जेल के अंदर आने वाली और जेल से बाहर जाने वाली हर चीज़, यहाँ तक कि ख़त और चिट्ठियाँ भी जेलर चेक करता था और पढ़ता था कि कहीं उनमें जेल से फरार होने की बातें तो नहीं लिखी हैं। जेलर ने NATWARLAL की बीवी के लेटर्स को पढ़कर जाना कि वो पैसों की तंगी से गुजर रही है और इसलिए NATWARLAL को मदद करने के लिए कह रही है। लेकिन इसके बावजूद NATWARLAL ने अपनी बीवी के एक भी ख़त का जवाब नहीं दिया। फाइनली जेलर ने NATWARLAL से पूछा कि आखिर तुम अपनी बीवी के ख़तों का जवाब क्यों नहीं देते? इस पर NATWARLAL बोला, ठीक है जेलर साहब, आप कहते हैं तो इस बार मैं चिट्ठी ज़रूर लिखूंगा। उसके बाद NATWARLAL ने अपनी बीवी को ख़त में लिखा कि तुम चिंता मत करो, मैं कुछ ही महीनों में छूट जाऊंगा। तब तक तुम हमारे खेत में जाओ और एक ख़ास जगह पर एक फुट गहरा गड्ढा खोदो। उसके नीचे तुम्हें सोने चांदी के गहनों का एक बक्सा मिलेगा। उन जेवर को बेचकर तुम मेरे जेल से छूट कर आने तक अपना गुजारा कर लेना। इस खत में NATWARLAL खजाने की जगह को पहचानने के लिए एक निशानी का भी जिक्र करता है। इस चिट्ठी को पढ़कर जेलर चौंक गया और उसने तुरंत ये बात पुलिस को बताई। अगले ही दिन पुलिस की एक टोली NATWARLAL के खेत पर पहुंची और चिट्ठी में बताई गई जगह पर पुलिस ने खोदना शुरू किया, लेकिन वहां कुछ नहीं मिला। तो फिर पुलिस ने खेत के दूसरे हिस्से को खोदा और देखते ही देखते पूरा खेत खोद डाला। इस काम में सुबह से शाम हो गई, लेकिन कोई खजाना नहीं मिला, इसलिए पुलिस वाले वापस चले गए। इस वारदात के कुछ महीनों बाद NATWARLAL की बीवी ने खत में लिखा, जेलर साहब आपका शुक्रिया, आपकी वजह से पुलिस वालों ने मेरा पूरा खेत बहुत अच्छे से जोत दिया, जिसके कारण इस बार फसल भी अच्छी हुई। मेरे पास खेत जुतवाने के लिए पैसे भी नहीं थे, लेकिन आपकी मदद से मेरी समस्या दूर हो गई। तो यहाँ ये बात क्लियर हो जाती है कि NATWARLAL ये अच्छी तरह से जानता था कि उसके ख़त को जेलर ज़रूर पढ़ेगा, इसलिए उसने खेत में खजाना होने की झूठी बात को ख़त में लिखा और फिर वही हुआ जो NATWARLAL चाहता था। यही उसकी चतुराई थी कि उसने बिना एक रुपया भी खर्च किए अपने खेत को पुलिस वालों के जरिए प्लाव करवाया और अपनी बीवी के पैसों की प्रॉब्लम को सॉल्व किया।
तो जज, इंटरव्यू और ख़त, इन तीनों में NATWARLAL का एक कॉमन बिहेवियरल पैटर्न नजर आता है। पहले दो केसेस में NATWARLAL ने कहा कि लोग अपने आप वही करते हैं जो वो चाहता है, और तीसरे केस में उसने अपनी इस बात को फिर से प्रूव किया। एक रुपये लेना हो, जेल से बाहर निकालना हो या खेत को प्लाव करवाना हो, इन तीनों सिचुएशंस में लोग NATWARLAL की बात को ऐसे मान लेते हैं मानो जैसे उसने उन्हें अपने वश में कर लिया हो, और इसलिए सब कुछ वैसा ही होता है जैसा NATWARLAL चाहता है। इसलिए WITTY के अलावा NATWARLAL के लिए एक और rubric है MAGNETISM MESMERISM AMELIORATES। MAGNETISM, इस शब्द का मतलब है एक मैग्नेट यानी चुंबक की तरह बर्ताव करना। मैग्नेट आयरन या स्टील की चीजों को अपनी तरफ खींचता है। इस rubric में दो पॉसिबिलिटीज होती हैं। पहला, पेशेंट खुद एक मैग्नेट की तरह अपनी बातों और बर्ताव से लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करता है, और दूसरा, पेशेंट किसी व्यक्ति या किसी क्वालिटी की तरफ आकर्षित होने पर अच्छा महसूस करता है। यहाँ पेशेंट चुंबक नहीं है, बल्कि जो चीज़ उसे अट्रैक्ट कर रही है वो मैग्नेट है। मेस्मरिज्म, इस शब्द का मतलब है हिप्नोसिस, यानी मोहिनी विद्या के जरिए किसी व्यक्ति को पूरी तरह अपने वश में कर लेना। अब वो व्यक्ति मेस्मराइज होने के कारण वही करेगा जो हिप्नोटिस्ट चाहता है। यहाँ पेशेंट लोगों को अपने वश में करने पर अच्छा महसूस करता है या फिर वो खुद अपने आप को किसी दूसरे व्यक्ति के हवाले कर देता है, यानी अपना सारा कंट्रोल किसी और को देकर अच्छा महसूस करता है। तो NATWARLAL भी लोगों को अपनी बातों से ऐसे काबू में कर लेता था जिससे जज और जेल के लोग सब उसकी बात मानने लगते और वैसा ही करते जैसा वो चाहता था। MAGNETISM MESMERISM AMELIORATES इस rubric का एक्सप्लेनेशन मैंने अपने चाइना ऑफिसिनालिस Mind Rubrics के पहले वीडियो में भी दिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं। 1996 में जब NATWARLAL कानपुर जेल में अपनी सज़ा काट रहा था, तब इस 84 साल की उम्र वाले कॉनमैन ने बताया कि उसके पैरों में तकलीफ हो रही है। वो बिल्कुल भी चल नहीं पा रहा था और व्हीलचेयर पर पूरी तरह निर्भर हो गया था। जब कानपुर में इलाज से फ़ायदा नहीं हुआ, तब NATWARLAL ने कोर्ट से कहा कि उसका इलाज किसी अच्छे हॉस्पिटल में कराया जाए। इसलिए NATWARLAL को दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, लेकिन उसकी तबीयत में कोई सुधार देखने को नहीं मिला। हॉस्पिटल से निकलते समय भी NATWARLAL व्हीलचेयर पर ही बैठा रहा और तीन पुलिस वाले उसे दिल्ली रेलवे स्टेशन ले गए, लेकिन वहां देर से पहुंचने के कारण उनकी ट्रेन छूट गई।
एक पुलिस वाला ट्रेन का समय जानने के लिए और दूसरा ट्रेन की टिकट लेने के लिए चला गया। अब व्हीलचेयर पर बैठे NATWARLAL के साथ सिर्फ एक पुलिस वाला रह गया था। थोड़ी देर बाद NATWARLAL ने कहा कि मुझे चाय पीनी है, एक चाय पिला दो। पहले तो पुलिस वाले ने इस बात से मना कर दिया, लेकिन NATWARLAL फिर से चाय पिलाने के लिए कहता रहा। फाइनली पुलिस वाले को लगा कि ये NATWARLAL तो ठीक से चल फिर नहीं सकता, भागकर जाएगा कहाँ, तो वो पुलिस वाला चाय लेने के लिए चला गया। लेकिन वापस आने पर उन तीनों पुलिस वालों ने देखा कि व्हीलचेयर तो वही है, लेकिन NATWARLAL गायब हो गया है। ये बीमारी का नाटक NATWARLAL की प्लानिंग का हिस्सा था, जिसके जरिए उसने सबको बेवकूफ़ बनाया और फाइनली फरार हो गया। इसी तरह पहले भी जब NATWARLAL को केस की सुनवाई के लिए लखनऊ ले जाना था, तब भी उसने रेलवे स्टेशन पर सिरदर्द और बुखार का नाटक किया, जिससे एक पुलिस वाला उसके लिए दवा और दूसरा उसके लिए पानी लाने चला गया। NATWARLAL के हाथ रस्सी से बंधे थे और उस रोप का एंड तीसरे पुलिस वाले के हाथ में था। कुछ समय बाद NATWARLAL ने कहा कि उसे टॉयलेट जाना है और तीसरा पुलिस वाला NATWARLAL के साथ टॉयलेट की तरफ चल पड़ा। आगे NATWARLAL और पीछे रस्सी को पकड़े पुलिस वाला। लेकिन भीड़ में घुसते ही NATWARLAL कब और कैसे गायब हो गया ये किसी को नहीं पता। इन दोनों एग्जाम्पल्स में NATWARLAL ने फरार होने के लिए बीमारी का नाटक किया। पैरों की तकलीफ, व्हीलचेयर पर ही घूमना फिरना और सिर दर्द एवं बुखार की शिकायत करना, ये सब उसने लोगों को धोखा देने के लिए किया था। इसलिए ये rubric है FEIGNING SICK। FEIGNING SICK और एग्जैजरेट्स हर Symptoms, इन दोनों Rubrics के डिफरेंसेस को मैंने अपने प्लमम मेटालिकम के video delusions people appeared like dolls में एक्सप्लेन किया है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं। इतने फ्रॉड्स करने के बावजूद NATWARLAL के गांव वाले उसे रॉबिनहुड मानते हैं, जो अमीरों को लूटता था और गरीबों की मदद करता था। एक बार NATWARLAL गांव में तीन कारों के काफिले में आया था। गांव में आने के बाद NATWARLAL ने एक बड़ा सा शामियाना लगवाया, फिर पूरे गांव के लिए खाना बनवाया और उन्हें दावत दी। जाते समय उसने हर व्यक्ति को सौ रुपए का नोट भी दिया। इन दोनों बातों से ये पता चलता है कि फरेबी होने के बावजूद NATWARLAL एक काइंड व्यक्ति था, इसलिए ये rubric है BENEVOLENCE। एक इंटरव्यू में NATWARLAL से पूछा गया कि क्या उसे पता है कि उसके नाम पर एक फिल्म बन रही है और क्या वो मिस्टर NATWARLAL नामक इस फिल्म को देखेगा। तो इस पर NATWARLAL बोला, मैं इस फिल्म को क्यों देखूं जबकि फिल्म का असली हीरो तो मैं खुद हूं। इस बात से पता चलता है कि NATWARLAL अपने आप को खुद की नज़रों में हीरो समझता था, इसलिए ये rubric है DELUSIONS IS Great Person।
इन छह Rubrics को लेकर रेपर्टराइजेशन करने पर सिर्फ एक ही दवा आती है और वो है लैकेसिस। अगर आप DECEITFUL फ्रॉड्यूलेंट की जगह मेन rubric DECEITFUL भी लेते हैं तो भी लैकेसिस ही वो सिंगल मेडिसिन है जो सारे Rubrics को कवर करती है। तो मुझे उम्मीद है कि इन Rubrics और उनके एक्सप्लेनेशन के ज़रिए आपको लैकेसिस का बिहेवियर समझ आया होगा। याद रखिए, यहाँ मैंने एक चालाक और धोखेबाज लैकेसिस पेशेंट को एक्सप्लेन किया है, लेकिन हर दवाई में बहुत सारे Symptoms होने के कारण डिफरेंट केस स्टडीज से हमें उसी एक मेडिसिन के अलग-अलग ड्रग पिक्चर्स देखने को मिलते हैं। मैंने लैकेसिस को एमरस विथ इम्पोर्टेंस इस rubric के ज़रिए अपने एक वीडियो में ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसे भी रेफर कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक और शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो या Homoeopathy से जुड़े आपके कोई भी सवाल हो या आप फीडबैक देना चाहें तो मुझे कमेंट्स में बताएं। मैं आपके सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you for watching.